नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग अपना चैप्टर वास्तविक संख्याएँ रिवाइज कर लें। और यहाँ पे हमने जो सबसे इम्पोर्टेंट दो पार्ट पढ़े थे इस चैप्टर के, वो थे पहला पार्ट यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम और दूसरा अंक गणित की आधारभूत प्रमेय। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम क्या था। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम यूक्लिड द्वारा दी गई एक एल्गोरिथम है, एक विधि है जिससे हम किसी भी दो पूर्ण संख्याओं या फिर कह लें धनात्मक पूर्णांकों का एचसीएफ निकाल सकते हैं। तो हम किसका एचसीएफ निकाल रहे हैं? दो धनात्मक पूर्णांकों का। और मान लीजिए कि वो सी और डी है और इन दोनों का एचसीएफ हम निकाल लेंगे इस एल्गोरिथम की विधि से। हमने ये भी देखा कि ये एल्गोरिथम जो है वो इसलिए ज्यादा कारगर है क्योंकि यहाँ पे अगर ये संख्याएँ काफी बड़ी हैं तो हमें लगने वाला समय इस विधि से काफी कम हो जाएगा। मतलब अगर आप गुणनखंड करके एचसीएफ निकालेंगे तो आपको काफी ज्यादा समय लगेगा, परंतु आप अगर यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करेंगे तो आपको कम समय लगेगा। उदाहरण के लिए मैं यहाँ पे आपको एक प्रश्न का हल करके बता देती हूँ जिसमें हम लोग एचसीएफ निकालेंगे। तो मान लीजिए आपको दो संख्याएँ दी गई हैं 2048 और 960, और आपसे कहा गया है कि आपको इनका एचसीएफ निकालना है। कौन सी विधि इस्तेमाल करके? यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम इस्तेमाल करके। तो हम क्या करेंगे सबसे पहले कि हम यहाँ पे यूक्लिड विभाजन परिमेय की मदद से ये लिख लेंगे कि अगर हम 2048 को 960 से भाग देंगे तो हमें भागफल और शेषफल क्या मिलेगा और उसके अनुसार फिर हम एक पंक्ति में इन दोनों संख्याओं को लिख लेंगे। तो जैसे अगर मैं यहाँ पे इसको भाग देती हूँ तो 960 को अगर दो से गुना करेंगे तो ये शून्य आ गया, फिर ये 1920 आ गया और यहाँ पे हमारे पास शेषफल जो है वो बच जाएगा 128। तो इसका आशय क्या हुआ कि जो हमारे पास बड़ी संख्या थी यानी कि 2048, उसको हम लिख सकते हैं जो हमारे पास छोटी संख्या थी यानी कि 960 गुना भागफल जो आपको यहाँ पे मिल के आया दो, और यहाँ पे जो शेषफल हमें मिल रहा है वो है संख्या 128, तो वो भी मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। अब इस विधि के अनुसार जो अगला चरण है वो ये कि आपको इस पद पे जो मिलने वाला भाजक था वो अगले पद के लिए भाज्य हो जाएगा और अब हम उसे 960 लिख लेते हैं और इस पद में मिलने वाला जो आपको शेष फल था वो अगले पद के लिए आपका भाजक हो जाएगा और इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं 128। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको ये संख्या 960 को 128 से भाग देना है और चलिए आइए हम एक बार इसको कर लेते हैं। तो इसको यहाँ से सात से गुना करूँ तो अगर सात को आठ से गुना करेंगे तो छप्पन, हासिल लगा पाँच, और सात को दोनों से गुना करेंगे तो चौदह और पाँच उन्नीस, हासिल लगा एक, सात एकम सात और एक आठ, तो आठ सौ छियानवे हमें यहाँ मिल गया। और यहाँ पे अगर हम इसको घटा करके निकालेंगे तो ये चार बच जाएगा और पंद्रह में से नौ जाएगा तो छह बचेगा, तो चौसठ आ गया। तो यानी अगर हम इस पंक्ति को पूरा करना चाहें तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, नौ सौ साठ बराबर एक सौ अट्ठाईस गुना सात और यहाँ पे जो शेषफल हमें मिल रहा है वो है चौसठ। फिर हम अगले पद में क्या करेंगे, अगले पद में हमारा फिर से भाज्य और भाजक बदल जाएगा और इस बार हमारा भाज्य हो जाएगा 128 और आपके पास इस बार भाजक कितना बन जाएगा, पिछले चरण का शेषफल जो कि था चौसठ। तो अब हमें क्या करना है, हमें 128 को चौसठ से भाग देना है। तो चलिए आइए ये करते हैं कि हम 128 को चौसठ से भाग देते हैं और जब हम चौसठ गुना दो करेंगे तो आप देखिए 128 मिल जाएगा और यहाँ पे हमें शेषफल शून्य मिल गया। तो जैसे ही हमें शेषफल शून्य मिलता है ये हमें दर्शाता है, बताता है कि हमें अब यहाँ पे रुक जाना है और हमारी विधि का अंतिम चरण आ गया है। और यहाँ पे अगर हम रुक जाते हैं तो हमारे पास एचसीएफ क्या होगा, जो अंतिम चरण में हमारे पास भाजक था यानी कि संख्या चौसठ। तो हमारे पास जो एचसीएफ दी गई दो संख्याएं थी 2048 और 960, उनका एचसीएफ हमारे पास चौसठ आ गया। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस एल्गोरिथम की विशेषता ये है कि आपको बड़ी संख्याओं के लिए लगने वाला समय काफी कम होगा और इसकी एक और काफी खास विशेषता ये है कि ये जो आपके पास विधि है ये आपको सिर्फ एक ही जोड़े का एचसीएफ नहीं बताती, परंतु अगर आपको हर चरण पे अलग-अलग जोड़े मिल रहे हैं भाज्य और भाजक के, तो उनके एचसीएफ का भी आपको ये जो एचसीएफ है वो बता देती है। जैसे आपको यहाँ पे पहले चरण में मिला था 2048 और 960 तो उसका एचसीएफ चौसठ आया, जो कि प्रश्न ही था। परंतु अगर आप 960 और 128 का भी एचसीएफ निकालेंगे तो चौसठ आएगा और इसी तरह अगर आप 128 और चौसठ का भी एचसीएफ निकालेंगे तो वो चौसठ आएगा। तो ये पहला भाग है इस विषय का, जो कि है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम। दूसरा भाग जो इस विषय का है वो है अंक गणित की आधारभूत प्रमेय। और अंक गणित की आधारभूत प्रमेय ये कहती है कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है तथा यह गुणनखंडन अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय है। अर्थात अगर आप कोई भी भाज्य संख्या ले लें तो मान लेते हैं कि हमने कोई भाज्य संख्या ले ली, मान लीजिए पिछहत्तर, और आप इसका गुणन खंडन करें तो अगर हम पिछहत्तर का गुणन खंडन करेंगे तो एक बार यहाँ करके देख लेते हैं। तो पिछहत्तर का गुणन खंडन करने के लिए मान लीजिए आपने सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो कि इसको विभाजित करती है वो तीन ले ली, तो आप भाग देंगे तो आपको पच्चीस मिलेगा, फिर आप पाँच लेंगे तो आपको पाँच मिलेगा, और फिर आप पाँच लेंगे तो आपको एक मिलेगा। और इस प्रकार हम पिछहत्तर का गुणन खंडन लिख सकते हैं कि है तीन गुना पाँच गुना पाँच। अब देखिए, ये जो अंक गणित की आधारभूत प्रमेय है वो क्या कह रही है कि अगर आप ऐसी कोई भाज्य संख्या ले रहे हैं और उसका अभाज्य गुणन खंडन कर रहे हैं तो इसका क्रम तो बदल सकता है। तो जैसे अगर आपने पिछहत्तर को पाँच से भाग देना शुरू किया होता तो आपको पहले मिल जाता पंद्रह, और अगर आप मान लीजिए फिर तीन से भाग देते तो आपको मिल जाता पाँच, और फिर आप पाँच से भाग दे देते तो आपको एक मिल जाता। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास इस बार जो गुणनखंड में संख्याएँ मिल रही हैं उनका क्रम बदल गया है, परंतु आप अगर ध्यान दें तो यहाँ पे आपकी संख्याएँ और उनका घात नहीं बदला। मतलब यहाँ पे भी ये तीन की घात एक और पाँच की घात दो है, और यहाँ पे भी ये तीन की घात एक और पाँच की घात दो ही है। तो यही अंक गणित की आधारभूत प्रमेय कहती है कि कोई भी भाज्य संख्या को अगर आप उसके अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त करेंगे तो यह गुणनखंड अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय होगा। मतलब एक भाज्य संख्या का उसके अभाज्य संख्याओं के गुणनखंड का गुणनफल जो है वो बिल्कुल समान ही रहेगा, उसका क्रम बदल सकता है परंतु उसका यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अब आप देखिए कि इसका हम किस तरीके से और उल्लेख कर सकते हैं। आपने इस तरीके की विधि तो पहले भी पढ़ी है छोटी कक्षाओं में, बस वहाँ पे ये था कि कभी हम नाम नहीं लेते थे कि अंकगणित की आधारभूत प्रमेय है। और आपने कहाँ पे ये इस्तेमाल किया था, अगर आप याद कर पाएँ तो आपने एचसीएफ और एलसीएम निकालने के लिए इस तरीके का जो गुणन खंडन है वो किया था, है ना। और अगर मैं यहाँ पे आपसे कहूँ कि दो संख्याएँ आप ले लें और मान लीजिए जो दो ली गई संख्याएँ हैं वो है सात और मान लीजिए चौदह। तो क्या आप इसका एचसीएफ और एलसीएम निकाल सकते हैं? तो आइए हम लोग इस बात का प्रयास करें। तो सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि सात का गुणन खंडन लिख लेते हैं, तो जो कि हो जाएगा सात गुना एक, और चौदह का अगर हम गुणन खंडन लिख लें तो वो हो जाएगा सात गुना दो। तो एचसीएफ निकालने के लिए हमें क्या करना है कि इन दोनों में जो यहाँ पे उभयनिष्ठ भाजक मिल रहे हैं बस वो लेने हैं। तो यहाँ पे दोनों में ही उभयनिष्ठ हमें सिर्फ सात मिल रहा है, उसकी भी घात एक ही, तो एचसीएफ सात हो गया। और एलसीएम निकालने के लिए क्या करते थे हम, एचसीएफ एलसीएम निकालने के लिए जो भी हमारे पास गुणनखंड आ रहे थे, जैसे यहाँ पे एक गुणनखंड आ गया सात और यहाँ पे एक और गुणनखंड आ गया दो, इनकी जो सबसे बड़ी घात है दोनों ही संख्याओं में हम देखेंगे कि किसमें बड़ी घात आ रही है, उसको हम यहाँ पे लिख देंगे। तो सात की भी सबसे बड़ी घात एक ही आ रही है और दो की भी सबसे बड़ी घात एक ही आ रही है, तो इसलिए एलसीएम जो है वो चौदह हो जाएगा। और यहाँ पे आप एक बात देख सकते हैं कि जो दो दी गई हमें संख्याएं थी वो थी सात और चौदह, और जो आपके पास एचसीएफ आया वो भी सात था और एलसीएम जो आया वो चौदह था। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि अगर हम गुणनफल निकालें दो दी गई संख्याओं का और गुणनफल निकालें उन दोनों संख्याओं के एचसीएफ और एलसीएम का, तो ये जो हमारे पास गुणनफल है ये हमेशा ही बराबर आएगा। मगर आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ये जो टिप्पणी है, ये जो परिणाम है, सिर्फ दो संख्याओं के लिए ही मान्य है। तो परिणाम क्या है कि दो दी गई संख्याओं का गुणनफल उन दोनों संख्याओं के एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के भी बराबर होगा। इसके बाद हमने देखा कि अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं। तो अपरिमेय संख्याएं वो संख्याएं हैं जिनका दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती है। मतलब आप अगर उनका दशमलव प्रसार लिखेंगे तो संख्याएं जो हैं कभी भी रिपीट नहीं करेंगी और कभी भी खत्म भी नहीं होंगी। तो इसलिए इन संख्याओं को परिभाषित करना संख्या के रूप में काफी जटिल कार्य हो जाता है और एक प्रश्न स्वरूप यहाँ पे बन जाता है कि कैसे हम सिद्ध करेंगे कि कोई एक दी गई जो संख्या है वो अपरिमेय है। तो इस सिद्धिकरण के लिए हम लोग जो विधि उपयोग करते हैं उसे हम कहते हैं विरोधाभास द्वारा सिद्ध करना। और इसके लिए हमने पहले एक परिणाम पढ़ा जो कि हमारी आधारभूत प्रमेय पे ही आधारित है, और वो परिणाम ये कहता है कि यदि कोई अभाज्य संख्या p किसी भाज्य संख्या a स्क्वायर को पूर्णतः विभाजित करती है तो वो संख्या p a को भी विभाजित करेगी। ये जो परिणाम हमारे पास है अंकगणित के आधारभूत प्रमेय का, उसका हम प्रयोग करके इस सिद्धिकरण को यहाँ पे करेंगे और इस सिद्धिकरण को हम करेंगे विरोधाभास द्वारा, और जिसका आशय ये है कि जो हमें सिद्ध करना है उसके विपरीत जो कथन है उसको हम सत्य मान करके आगे बढ़ेंगे।
तो यहाँ पे जो कथन है, जो सिद्ध करना है, वो है कि रूट सात एक अपरिमेय संख्या है तो इसका विपरीत कथन क्या हो जाएगा कि रूट सात एक परिमेय संख्या है और वो हम मान करके अब आगे बढ़ेंगे। तो चूँकि रूट सात को हमने एक परिमेय संख्या माना तो रूट सात को हम एक परिमेय संख्या के रूप में भी लिख सकते हैं और परिमेय संख्या का रूप होता है p बटे q और यहाँ पे हमारे पास कुछ कंडीशंस हैं जो इसके ऊपर हैं कि q का मान शून्य नहीं होना चाहिए और p और q कैसा होना चाहिए? सह अभाज्य। सह अभाज्य का आशय ये है कि इन दोनों के बीच में जो भी हमारे पास एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है, वो सिर्फ़ एक होगा। जैसे कि संख्याएँ दो और तीन तो वो अगर आप उन दोनों के बीच में उभयनिष्ठ गुणनखंड निकालेंगे तो वो सिर्फ़ एक है। इसको हम को प्राइम भी कहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया कि रूट सात बराबर पी बटे क्यू है, क्यू का मान शून्य नहीं होना चाहिए और पी और क्यू दोनों ही सह अभाज्य हैं। अब क्योंकि क्यू का मान शून्य नहीं है, इसलिए हम पूरे ही समीकरण में क्यू को गुणन कर सकते हैं और जैसे ही हम क्यू का गुणन यहाँ पे करेंगे तो हमको समीकरण इस तरह से मिल जाएगा। अब इस समीकरण का अगर हम दोनों तरफ़ पूर्ण वर्ग निकाल लें या फिर कह लें कि वर्ग ले लें तो हमारे पास रूट सात का वर्ग सात हो जाएगा, क्यू का वर्ग क्यू स्क्वायर हो जाएगा और पी का वर्ग भी पी स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि जो ये संख्या पी स्क्वायर है, इसको हमने सात क्यू स्क्वायर के रूप में लिख दिया, जहाँ से हम ये कह सकते हैं कि सात जो कि एक अभाज्य संख्या है, वो पी स्क्वायर का एक गुणनखंड होगा या फिर सात पी स्क्वायर को पूर्णतः विभाजित करती है। और इस परिणाम के अनुसार हम ये कह सकते हैं कि सात पी को भी पूर्णतः विभाजित करेगा। क्या करेगा? सात पी को भी पूर्णतः विभाजित करेगा या फिर सात जो है संख्या पी का एक गुणनखंड है। तो मैं इस बात को यहाँ लिख लेती हूँ कि सात पी को भी पूर्णतः विभाजित करेगा। अब देखिए, यहाँ पे हमें ये पता चल गया कि जो संख्या सात है वो पी को पूर्णतः विभाजित करेगा। आशय ये हुआ कि जो भी हमारे पास ये संख्या p है, वो सात और कोई और संख्या c का गुणनफल ही होगी। और अब अगर हम इसका यहाँ पे वर्ग निकाल लें तो p स्क्वायर का मान आ जाएगा उनचास सी स्क्वायर। परंतु हमने यहाँ पे देखा था कि p स्क्वायर का मान तो सात क्यू स्क्वायर था। तो अगर हम इसको स्टेटमेंट ए कह लें और इसको स्टेटमेंट बी कह लें और दोनों का मान क्योंकि पी स्क्वायर के मान को ही बता रहा है तो हम इनको बराबर कर दें तो हमें मिल जाएगा कि सात क्यू स्क्वायर का मान उनचास सी स्क्वायर के बराबर है और अगर हम दोनों तरफ़ सात से भाग दे दें तो क्यू स्क्वायर का मान हमारे पास सात सी स्क्वायर के मान के बराबर आ गया। और इस पंक्ति से हम फिर से कह सकते हैं कि सात जो है वो क्यू का एक गुणनखंड है।
है ना? अगर हम ये कहें कि सात क्यू को पूर्णतः विभाजित कर रहा है या कहें सात क्यू का एक गुणनखंड है तो एक ही बात है। और यहाँ पे आप अगर इस बात को और इस बात को ध्यान दें तो यहाँ से हमें ये पता चला कि सात जो है वो P और Q दोनों का एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है। P और Q का एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है। और ये जो कथन है हमारे माने हुए यहाँ पे जो कथन था उसके विपरीत मिल गया। तो यहाँ पे हमें विरोधाभास हो गया और इसका आशय ये हुआ कि जो कथन हमने यहाँ माना था, यहाँ पे शुरुआत में माना था, वो गलत है। और अगर ये बात गलत है कि रूट सात एक परिमेय संख्या है तो इसका आशय ये हुआ कि रूट सात एक अपरिमेय संख्या है और यही तो हमें सिद्ध करना था। तो इस तरह से हमने विरोधाभास के सिद्धिकरण के उपयोग से ये सिद्ध कर दिया कि रूट सात एक अपरिमेय संख्या है और यहाँ पे हमारे पास अंकगणितीय आधारभूत प्रमेय का एक परिणाम जो था वो भी काफी उपयोग में आया। इसके बाद हमने यहाँ पे देखा कि जो हमारे पास परिमेय संख्याएँ हैं उनके दशमलव प्रसार कैसे होते हैं। तो परिमेय संख्याओं की परिभाषा वो संख्याएँ जिनको हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं और उनका दशमलव प्रसार भी कुछ ना कुछ होगा। तो जब हम भाग देंगे, जो हमारे पास ऊपर दी गई संख्या यानी कि p है, इसको जब हम भाग देंगे q से तो हमें कुछ इसका दशमलव प्रसार मिलेगा। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार कैसा होता है। तो हमने ये देखा कि जो भी हमारे पास परिमेय संख्याएँ हैं उनके दशमलव प्रसार या तो शांत होंगे और या फिर अशांत आवर्ती होंगे। और इस विषय में हम ये समझेंगे कि अगर हम जो हमें परिमेय संख्या दी गई है उसमें भाग ना दें तो क्या हम सिर्फ देख के ये बता पाएँगे कि कौन सी ऐसी संख्याएँ हैं जिनके दशमलव प्रसार शांत होंगे या फिर कौन सी ऐसी संख्याएँ हैं जिनके दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होंगे। तो मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ उदाहरण लिखे हैं और यहाँ पे आप एक बार इनका जो दशमलव प्रसार है वो लिखने का प्रयास करें। आप चाहें तो यहाँ पे वीडियो पॉज कर सकते हैं और उसके बाद में यहाँ पे आंसर्स चेक कर सकते हैं और मैं यहाँ पे आपके लिए इनके दशमलव प्रसार लिख देती हूँ और फिर हम लोग उस पर कुछ टिप्पणी करेंगे। तो अगर हम तैंतीस बटा दो देखें तो तैंतीस बटा दो हो जाएगा एक और फिर हमारे पास बचा तेरह तो सोलह दशमलव पाँच। तो एक ये शांत दशमलव प्रसार आ गया। इक्कीस बटे पाँच की अगर हम बात करें तो ये हो गया चार दशमलव दो, तो ये फिर से एक शांत दशमलव प्रसार आ गया। ग्यारह बटे दस जो कि हो गया एक दशमलव एक और तिरानवे बटे हजार जो कि हो गया शून्य दशमलव शून्य नौ तीन।
अच्छा चलिए आइए एक बार हम इधर लिखी हुई जो परिमेय संख्याएँ हैं उन पे भी कुछ ध्यान दें। और यहाँ पे जो दस बटे तीन है इसका दशमलव प्रसार हो जाएगा तीन दशमलव तीन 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 तीन। और आप देखेंगे कि ये कभी भी खत्म नहीं होगा, परंतु यहाँ पे कोई और संख्या भी नहीं है, इसलिए हम इसे आसान तो कह रहे हैं परंतु आवर्ती भी कह रहे हैं। और यहाँ पे जो संख्या बार बार आ रही है वो है तीन। अच्छा, अगर दस दशमलव सात करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? एक दशमलव चार दो, फिर आठ, फिर हमारे पास आ जाएगा पाँच और फिर आ जाएगा सात, और फिर से हमें यही संख्या मिलने लगेंगी एक चार दो आठ पाँच सात। और इस तरह से हम लिख सकते हैं कि ये होगा एक दशमलव चार दो आठ पाँच सात के ऊपर एक रेखा खींच के कि ये सारी संख्याएँ जो हैं वो बार बार आ रही हैं। और मैं यहाँ पे एक भी लिख देती हूँ। और आप अगर फिर से दस बटे पंद्रह पे ध्यान देंगे तो दस बटे पंद्रह भी हमारे पास, पहले तो हम इसे दो बटे तीन लिख लेते हैं और दो बटे तीन जो है वो हो जाएगा शून्य दशमलव छ छ छ छ छ। और फिर से ये अशांत है परंतु आवर्ती है और यहाँ पे सिर्फ एक ही संख्या जो है वो दोहराई जा रही है जो कि है छः। इसी प्रकार से अगर आप दस बटे चौदह पे ध्यान दें तो पहले मैं इसको दो से भाग लिख के कर देती हूँ पाँच बटे सात, और पाँच बटे सात के लिए फिर से आपके पास आ जाएगा शून्य दशमलव, पहले आपको मिला सात, फिर एक मिलेगा, फिर चार मिलेगा, फिर दो मिलेगा, फिर आठ मिलेगा, फिर पाँच मिलेगा, और फिर से ये सारी संख्याएँ अपने आप को दोहराने लगेंगी। और अगर हम यहाँ पे एक बटे तीन को देखें तो ये हो जाएगा शून्य दशमलव तीन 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 तीन, जिसको हम लिख सकते हैं शून्य दशमलव तीन पे एक रेखा। अब देखिए यहाँ पे हमें इतना सब करना पड़ा और तब हमें इनके दशमलव प्रसार मिले। और प्रश्न ये है कि हम बिना ये भाग दिए सिर्फ इन संख्याओं को यहाँ पे देख के ये बताना चाह रहे हैं कि क्या इनका दशमलव प्रसार शांत होगा या अशांत होगा। तो मैं आपको यहाँ पे एक काफी अच्छी बात बताना चाहती हूँ कि अगर आप किसी भी परिमेय संख्या का हर ले लें और आप उसके हर का गुणन खंडन करें और जो भी गुणन खंडन है उसको आप इस रूप में लिख पाएं जहाँ पे दो की घात m है और पाँच की घात n है, जहाँ पे m और n कोई भी पूर्ण संख्या हो सकती है, मतलब शून्य एक दो तीन कोई भी संख्या हो सकती है। अगर इस रूप में आपके पास हर आ रहा है तो वैसी परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार शांत होंगे, और अगर आप इस रूप में नहीं लिख पा रहे हैं तो वो अशांत हो जाएंगे।
तो आइए एक बार देखते हैं कि यहाँ पे जो हमें संख्याएँ दी गई थी, उन जो हर दिए गए थे, उनका गुणनखंडन क्या है। तो यहाँ पे जो संख्या है वो तो है दो, और दो को हम लिख सकते हैं दो की घात एक और पाँच की घात शून्य, और क्योंकि ये इस रूप में है तो आप देखिए यहाँ पे शांत आ रहा है। अब अगर आप सिर्फ़ पाँच की बात करें तो फिर आप लिख सकते हैं दो की घात शून्य और पाँच की घात एक, और फिर से आपके पास जो हर है वो इस रूप में आ गया, इसलिए देखिए आपके पास जो दशमलव प्रसार है वो शांत है। अगर हम दस की बात करें तो ये हो गया दो की घात एक और पाँच की घात एक, तो आप देखिए फिर से ये शांत आया। अब आप हज़ार की बात करें तो हज़ार को हम कैसे लिखेंगे, दो की घात तीन और पाँच की घात तीन का गुणनफल, और फिर से वो इस रूप में है, इसलिए आपके पास शांत प्रसार आया। और अब आप इस बात को यहाँ पे भी देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास हर था वो पहले उदाहरण में तीन था, और तीन को आप किसी भी तरीके से इस रूप में नहीं लिख सकते। आप अगर दो की घात शून्य और पाँच की घात शून्य के रूप में भी लिखेंगे तो आपके पास ये तीन जो है वो एक्स्ट्रा है। तो एक्स्ट्रा होने की वजह से आप यहाँ पे इसको इस रूप में नहीं लिख पाए, और यही कारण था कि जो आपके पास यहाँ पे दशमलव प्रसार आया वो अशांत हो गया। और क्योंकि हमारे पास परिमेय संख्याओं का ही दशमलव प्रसार है तो ये बात पक्की ही है कि अगर वो अशांत भी होगा तो आवर्ती होगा ही होगा। और इसी तरीके से आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि जो सात है उसका गुणनखंड जब आप करेंगे तो सात और दो की घात शून्य, पाँच की घात शून्य का अगर आप गुणनफल लिख भी लें तो ये सात जो है वो एक्स्ट्रा है। अगर आप यहाँ पे पंद्रह की बात करें तो पंद्रह में आप ये कह सकते हैं कि हमें पाँच तो मिल रहा है, बट फिर यहाँ पे आपके पास तीन एक्स्ट्रा है। अगर आप चौदह की बात करें तो आप कह सकते हैं कि हमें दो तो मिल रहा है, बट फिर से मैं यही कहूँगी यहाँ पे सात एक्स्ट्रा है। और अगर आप तीस की बात करें जहाँ पे आप कहेंगे कि हमें दो भी मिल रहा है और पाँच भी मिल रहा है, तो फिर से यही बात हुई कि तीन भी एक्स्ट्रा है। तो हम इस बात को संक्षिप्त में इस तरीके से कह सकते हैं कि या तो हमारे पास जो हर है उसमें सिर्फ दो हो, या फिर सिर्फ पाँच हो, और या फिर दो और पाँच दोनों हो और इनकी कोई भी घात जो है वो यहाँ पे हम स्वीकार कर सकते हैं अगर वो हमारे पास एक पूर्ण संख्या है, परंतु इन संख्याओं के सिवा कोई भी और गुणनखंड रूप हमें नहीं मिलना चाहिए। अगर हमें मिला तो हमारा दशमलव प्रसार जो है वो अशांत आवर्ती हो जाएगा। तो मुझे आशा है कि मैंने यहाँ पे आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।